कल मैं ट्विटर पे देख रहा था कि एक औरत आती है इसराइल में और चलते जाती चलते जाती एक सैनिक बैठा होता है इसराइल का, उसको चाकू से मारने लगती है और फिर उसके बाद मार पाती नहीं है, वो उसको घसीट देता है वहीं लात घूंसे मार के। तो ऐसे ही ये चीज़ें घटनाएँ होती रहती हैं इसराइल में। तो इसराइली फोर्सेस ने किल कर दिया ट्वेंटी ईयर ओल्ड पैलेस्टाइनियन को इन ऑक्यूपाइड वेस्ट बैंक। भाई वेस्ट बैंक भी इसराइल का ही है, तो इसको ऑक्यूपाइड वेस्ट बैंक केवल और केवल द हिंदू या इंडियन एक्सप्रेस वाले ही लिख सकते हैं। इनका बस चले तो ये जो कश्मीर है उसको भी इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर लिखने लगे। एक बार शायद ऐसा किया भी था इन्होंने, आई थिंक। नेक्स्ट, म्यांमार में 2026 में आसियान की मीटिंग होने वाली थी, ठीक है। आसियान 10 कंट्रीज़ का ग्रुप है, आप कमेंट में बता सकते हैं कौन-कौन सी कंट्रीज़ इसमें आती हैं। तो अब म्यांमार इसको होल्ड करने नहीं दिया जाएगा म्यांमार को, क्योंकि म्यांमार में कूप हो गया था। म्यांमार में जुंता, म्यांमार की मिलिट्री को जुंता बोलते हैं, उसका अब राज चल रहा है। उसने अपनी ओंग सांग सूकी को उठा के जेल में डाल दिया, जो कि प्राइम मिनिस्टर थी, चुन के आई थी लोगों के द्वारा, ठीक है। तो अपने ही लोगों का कम से कम चार पाँच हज़ार से ज़्यादा लोगों को गोलियां बम बरसा के इन लोगों ने मार दिया है, ठीक है ना। तो यही होता है डिक्टेटरशिप में बेसिकली, ऐसा अपने लोगों के साथ कौन ही कर सकता है। एक पाकिस्तान ने किया था, नॉर्थ कोरिया कर रहा है। पाकिस्तान ने 1971 में अपने ही बांग्लादेश का जो ईस्ट पाकिस्तान हुआ करता था उसका रेप करवाया, लोगों को मरवाया, सारे काम करवाए। तो डिक्टेटरशिप बेसिकली इसीलिए बुरी होती है, ये चीज़ आपको समझने की ज़रूरत है। तो म्यांमार 2026 में आसियान की मीटिंग होल्ड नहीं करेगा। देखो, अ, पुतिन इंडिया में तो आ नहीं रहा जी ट्वेंटी मीटिंग समिट करने के लिए, लेकिन नॉर्थ कोरिया का किम जोंग उन जा रहा है पुतिन से मिलने रशिया में, इसी महीने में वो मिलने का, ठीक है, ध्यान रखना इसको। और नॉर्थ कोरिया की जो कैपिटल है उसका नाम है पोंगयांग, रिमेंबर दिस ऑल्सो। जो हमने आदित्य एल वन लॉन्च किया है इसकी मैनूवरिंग करनी पड़ती है, मतलब डिफरेंट डिफरेंट ऑर्बिट्स में भेजने के लिए इसको एडजस्ट करना पड़ता है। तो ये किया जाता है आपका I S T A T R A C से। इसकी फुल फॉर्म है ISRO telemetry tracking and command network, ठीक है। ये बेंगलुरु में है, मॉरिशस में है और अदर कंट्रीज़ में भी है, तो इसको आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। विंड स्पीड स्केल डेवलप किया गया था 1969 में स्टॉर्म्स को, अ, मैप मेज़र करने के लिए। इसका नाम था सेफिर सिम्पसन स्केल। ध्यान रखना, सेफिर सिम्पसन स्केल किससे रिलेटेड है, ये मेज़र करता है आपका साइक्लोन्स की विंड्स को, ठीक है। 2010 में इस स्केल को, अ, एडिट किया गया था, मतलब चेंज किया गया था, थोड़ा सा मॉडिफाई किया गया था flooding, rainfall and storm surges को एडिट ऐड करने के लिए। स्टॉर्म सर्ज वो होता है जैसे साइक्लोन आ रहा होता है ना, तो वो पानी को थोड़ा सा उठा लेता है समुद्र के को, और जैसे ही चलता आता चलता आता जैसे ही लैंडफॉल करता है, ज़मीन पे आता है, तो वो उठा हुआ पानी घुस जाता है पूरा ज़मीन में, वह ज़मीन के ऊपर, ठीक है कि नहीं, तहस नहस कर देता है सारी चीज़ों को। इस चीज़ को स्टॉर्म सर्ज कहते हैं, ठीक है। और जो बेसिन है जहाँ पे हाई स्पीड हाई स्केल का, अ, जो आ, कोई भी स्टॉर्म नहीं हिट किया है वो ईस्टर्न पैसिफिक बेसिन है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है थर्ड क्वेश्चन। फोर्थ है आपका the duration of average the Indian meteorological department uses to categorise cyclone storms, तीन मिनट ड्यूरेशन है। प्लस जो हरिकेन्स होते हैं ना, जैसे हरिकेन्स हैं यूएसए में तो इनको हरिकेन्स कहते हैं, इंडिया में इनको साइक्लोन्स कह देते हैं, फिलिपाइंस और ऑस्ट्रेलिया में इनको विली विलीज कह देते हैं, है ना, और चाइना में इनको टाइफून्स कहते हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखना, इनका डिफरेंट डिफरेंट नाम है, तो आप लोग इनको देख लेना। इंडिया में लेकिन इनको साइक्लोन कहते हैं इंडियन ओशियन में, रीजन में। जो गैबॉन कंट्री है वो जो इक्वेटर के पास पड़ती है वेस्टर्न साइड में, उसमें कूप हो गया है, मतलब मिलिट्री का रूल हो गया यहाँ पे भी। अब थोड़ा सा यहाँ पे परेशानी रहेगी लोगों के लिए, ठीक है। तो आप ये मैप में दे सकते हैं, गैबॉन नीचे की तरफ ये दे रखा है, लिब्रेविल्ले इसकी कैपिटल है, ओके। तो ये नाइजर के ऊपर नीचे की तरफ ये आप देख सकते हैं अच्छे से, ठीक है। ये कल की न्यूज़ में मैंने आपको बताया था कि भारत का, इंडिया का नाम बदल के भारत करे दे रहे हैं, तो ये, यही न्यूज़ आई है, Bharat replaces India in G twenty invite from president. मतलब इनविटेशन में इंडिया नहीं लिखा गया है, ये लिखा गया है invitation to G twenty from the president of Bharat, okay, ध्यान रखना ये। Let's go into the English session. किसी ने गेन से का मतलब पूछा है, गेन से का मतलब होता है टू डिनाई या contradict. There is no gainsay that he is an idiot. इसमें कोई डिनाई नहीं है, मतलब कोई कंट्रोवर्सी नहीं है कि वो मूर्ख है तो मतलब मूर्ख है, ठीक है। गेन से का मतलब होता है to deny, okay, remember this. किसी ने गुलाग का मतलब पूछा है, जी यू एल ए जी। गुलाब का मतलब पॉलिटिकल प्रिजनर से है। ये सोवियत यूनियन जो यू एस एस आर हुआ करता था 1991 से पहले, रशिया का नाम, 1991 में ये 15 कंट्रीज़ में डिपार्ट हो गया था, टूट गया था, ठीक है। तो इस गुलाग का वर्ड है forced labour camps, political prisoners, इन सब के लिए यूज़ करते हैं इसको। फिर ये किसी ने M O N I E S, monies का मतलब पूछा है, तो ये monies M O N E Y S या M O N I E S दोनों को सेम माना जाता है। इसका मतलब होता है सम ऑफ मनी, मतलब ढेर सारा पैसा कहीं रखा है उसको मनीज बोल देते हैं, ओके, रिमेंबर दिस। अगर कहीं पे लिखा है सेंटेंस में in the money, in the money का मतलब होता है wealthy. Yes, it means wealthy, prosperous, successful. He is in the money, जैसे यू सेंटेंस लिखा है he is in the money, तो इसका मतलब ये नहीं पैसे में घुस के बैठा है, नहीं, इसका मतलब है ही इज़ वेल्दी, ओके। कहीं पे आ जाए तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखना। And if you like the video then like it, share it and subscribe to my channel. Thank you.